नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल GyanShala में। और आज मैं कपिल आपके सामने Tata Steel JET और AET दोनों के लिए जो इंटरव्यू Tata Steel में कंडक्ट होते हैं उसके रिगार्डिंग HR राउंड के स्पेसिफिक जो क्वेश्चंस होते हैं, किस तरह का उसका HR राउंड के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसके रिगार्डिंग ये वीडियो लाया हूं। बहुत ही स्पेसिफिक वीडियो है, केवल मैं आपको स्पेसिफिक क्वेश्चंस ही बताऊंगा। ये सारे के सारे जो इसमें मैं क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा ये सारे के सारे आपके प्रीवियस ट्रेंड पर ही बेस्ड क्वेश्चंस हैं। ये कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो मेरे साथ मेरे इंटरव्यू में पूछे गए थे, कुछ ऐसे हैं जो मेरे फ्रेंड सर्कल्स में थे जिनका इंटरव्यू है, उन सबसे मैंने डिस्कस करने के बाद ही ये स्पेसिफिक क्वेश्चंस यहाँ आपके लिए लिखे हैं। ठीक है, मैं डायरेक्ट आपको वीडियो पर जाने वाला हूं, इधर उधर की बात नहीं करेंगे। देखिए JET का रिजल्ट तो आ ही चुका है, तो उनका तो इंटरव्यू शेड्यूल्ड हो चुका है, तो उनके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। साथ साथ अभी AET का भी रिजल्ट हो सकता है इस हफ्ते या नहीं तो नेक्स्ट वीक आ ही जाएगा, और उसका भी आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है HR राउंड से रिलेटेड क्वेश्चंस का। ठीक है, देखिए सबसे पहले डाउट ये बहुत ज्यादा है कैंडिडेट का कि जो लैंग्वेज होने वाला है आपका एग्जाम, उसका इंटरव्यू का जो लैंग्वेज है वो किस मोड में आपको इंटरव्यू देना है। काफी लोगों की क्वेरी है कि मैं क्या मैं उसको रीजनल लैंग्वेज में इंटरव्यू दे सकता हूँ। देखिए इंटरव्यू का जो लैंग्वेज का झुकाव होगा वो इंग्लिश की तरफ ज्यादा होगा। आप हिंदी, आप इंग्लिश के साथ थोड़ा बहुत हिंदी मिक्स कर सकते हैं। हिंदी इसलिए मिक्स कर सकते हैं क्योंकि Tata Steel के जितने भी प्लांट लोकेशंस है वो हिंदी भाषी प्रदेशों में है, जैसे जमशेदपुर हो गया, उड़ीसा हो गया, यहाँ हिंदी बोली और समझी जाती है। तो टाटा का स्टाफ जो इंटरव्यूअर हैं वो भी कुछ ना कुछ हिंदी को समझते हैं। तो आप इंग्लिश के साथ कुछ हिंदी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन इतना याद रखिएगा, मैं थोड़ा सा माइक पकड़ लेता हूं क्योंकि आवाज की दिक्कत होती है, लेकिन इतना याद रखिएगा कि आप पूरा का पूरा इंटरव्यू हिंदी में कंडक्ट करना करवाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा डाउट है, शायद आपके इंटरव्यूअर का एक HR वाले शायद हिंदी को ना समझे, तो थोड़ा सा आप कोशिश करिएगा कि इंटरव्यू में इंग्लिश के साथ थोड़ी बहुत हिंदी आप मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मेन जो आपका मोड ऑफ लैंग्वेज रहेगा वो इंग्लिश रहेगा। इसका कारण ये है कि Tata Steel में जो आपके साथ JET या AET में कैंडिडेट आने वाले हैं वो आपके ऑल ओवर द इंडिया से आते हैं। उसमें तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला, आंध्रा, महाराष्ट्र, कर्ण, आपका राजस्थान, गुजरात, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पूरे इंडिया से लगभग हर एक स्टेट से एक एक दो दो कैंडिडेट उसमें आपको दिखाई देंगे, ये मानकर चलिएगा। तो उन सबका एक जो mode of language, common mode of language बनेगा वो इंग्लिश बनेगा, इसलिए इंटरव्यू में आपका थोड़ा सा झुकाव इंग्लिश की तरफ होना चाहिए। अगर आप थोड़ा बहुत हिंदी मिक्स करना चाहते हैं तो 80-20 का रेशो रखें, लेकिन एक बात को ध्यान रखें, जब आप लैंग्वेज में शिफ्ट कर रहे हो, आप इंग्लिश से हिंदी की तरफ जा रहे हो इंटरव्यू देते वक्त किसी क्वेश्चन में, तो इतना स्विफ्ट तरीके से आप उसको स्विच करें कि इंटरव्यू को पता ही ना चले कि कब आप इंग्लिश से हिंदी पर आ गए हैं, समझे? मतलब ऐसा नहीं कि आप सेंटेंस इंग्लिश में बोल रहे हैं और उसमें अटक गए तब आपने हिंदी को चूज किया, तो वो सडन पॉइंट जो होता है वो पता लग जाता है कि इसने स्विच क्यों किया, क्योंकि ये बोल नहीं पा रहा है। तो ये थोड़ा सा आपके नेगेटिव जाएगा, लेकिन अगर आप बोलते बोलते हिंदी में अचानक से शिफ्ट कर जाएंगे तो पता नहीं चलेगा। ठीक है, बहुत ही स्विफ्टली आप उसको करिएगा, प्रैक्टिस करिएगा, हो जाएगा।
फिर आपके पास मैं बता रहा हूँ, आज तक इंटरव्यू का जो ट्रेंड रहा है, देखिए दोस्त, जितना भी इंटरव्यू आज तक Tata Steel AET और AET में हुए हैं, उसमें आपके तीन पैनल के साथ इंटरव्यू होता है और ईच पैनल में आपका HR राउंड भी होता है, टेक्निकल राउंड भी होता है, ठीक। और पैनल में जो मेंबर्स रहते हैं वो दो से तीन रहते हैं, जिसमें एक एचआर का मेंबर होता है और एक टेक्निकल डोमेन से मेंबर होते हैं। क्योंकि आपका टेक्निकल फील्ड, इसमें बहुत सारी टेक्निकल फील्ड है, आपके जो टेक एचआर के साथ जो टेक्निकल डोमेन के जो मेंबर होंगे, इंटरव्यूअर होंगे, जरूरी नहीं है कि वो आप ही की फील्ड के हों, तो हो सकता है वो अदर देन आपकी दूसरी फील्ड के होंगे। तो लेकिन फिर भी टाटा प्लांट में रहते रहते हर एक मेंबर को इतनी नॉलेज तो हो जाती है कि वो आपसे, क्योंकि वो इंटर, उनका एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा होता है, तो वो आपसे बेसिक क्वेश्चंस आपकी ब्रांच के पूछ लेंगे, ठीक है। इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, ठीक। फिर आपका HR राउंड, देखिए अभी मैं क्या कर रहा हूं, HR राउंड तीन पैनल के साथ इंटरव्यू होता है। ये जो मैं आपको कैटेगराइज कर रहा हूं, आपके क्वेश्चंस जो हैं, नेचर जो एचआर का नेचर है, ये पैनल वाइज थोड़ा सा इस तरह का नेचर देखा गया है। जैसे जब हमारा भी इंटरव्यू 2020 में हुआ था, तो उस दौरान जो फर्स्ट मेरा इंटरव्यू एचआर के साथ हुआ था, वो उसका झुकाव जो था मेरे रिज्यूम की तरफ ज्यादा था, मेरे सीवी से ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए, इंटरव्यू मेरा मतलब self related, personality related questions उसमें ज्यादा पूछे गए। वहीं सेकंड पैनल में कंपनी से रिलेटेड क्वेश्चंस ज्यादा पूछे गए, Tata Steel से रिलेटेड, उसके कॉम्पिटिटर से रिलेटेड, उसका मार्केट कैप से रिलेटेड, मतलब कुछ इस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए। और जो थर्ड मेरा इंटरव्यू था पैनल के साथ, उसमें सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस ज्यादा पूछे गए। तो मे बी ये केवल मेरी ऑब्जर्वेशन हो, हो सकता है कि शायद थ्री पैनल में इंटरव्यूज रखे गए हैं तो एचआर का कैटेगराइज इसी तरीके से कुछ हो, डिनाई नहीं कर सकते, कुछ भी हो सकता है, बट ऑब्जर्वेशन बेस्ड ही मैं आपको बताने वाला हूं किस तरह के क्वेश्चंस मेरे साथ मेरे साथ या और जो भी कैंडिडेट थे उनके साथ ईच पैनल में क्या-क्या पूछा गया है, ठीक है। हर कैटेगरी के क्वेश्चंस क्या थे। फर्स्ट कैटेगरी है रिज्यूम बेस्ड या फिर आपके पर्सनैलिटी बेस्ड जो क्वेश्चंस थे, ठीक है, उसमें किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जनरल क्वेश्चन से आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लें, आपके काम आएगा, ठीक है। पढ़ना है मैं पढ़ देता हूं एक बार। देखिए एक क्वेश्चंस पूछे, ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, ये तो आपका तीनों पैनल में, तीनों आपके HR राउंड में पूछा जाने वाला है, तो इसको तो आप प्रिपेयर कर कर जाएं। एक चीज का ध्यान रखें कि कोशिश करिए कि हर तीनों पैनल में इस क्वेश्चन को आप थोड़ी सिमिलैरिटी रखिएगा, ठीक, और बहुत ज्यादा सिमिलर भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा डिफरेंस भी नहीं होना चाहिए। तीनों पैनल के साथ थोड़ा बहुत आप इसमें ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, रटा रटाया नहीं लगना चाहिए, बस कोशिश ये करिएगा। आपकी हॉबीज और आपके इंटरेस्ट थोड़ा बहुत आपसे पूछा जाएगा, आपका इंटरेस्ट क्या, आपकी हॉबी क्या है, तो थोड़ा सा स्पेसिफिक उसको रखिएगा और उनके बारे में थोड़ा बहुत आपको नॉलेज भी होना चाहिए, ठीक है।
आपके कुछ स्पेसिफिक अचीवमेंट्स हैं, स्किल्स हैं जो आपने अपने रिज्यूम या सीवी में दिखाई गई हैं, उनके बारे में आप थोड़ा सा देख जा, पढ़कर जाइएगा, देख कर जाइएगा, आपको थोड़ा सा रिवाइज करेगा उन चीज़ों को, ठीक है। अगर आपका कोई प्रीवियस जॉब एक्सपीरियंस है तो उसके बारे में बिल्कुल आपने सीवी में बताया हुआ है तो उसके बारे में बिल्कुल आप डिस्कस करेंगे। वो आपसे पूछेंगे कि आपका प्रीवियस जॉब एक्सपीरियंस कहाँ, आपने कैसे क्या जॉब किया, क्या वर्क प्रोफाइल है आपका, और उस वर्क प्रोफाइल पर भी आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कि क्या आप, आपका जो पास्ट एक्सपीरियंस है वो टाटा में कैसे यूटिलाइज होगा। जैसे कि मेरा प्रीवियस एक्सपीरियंस था, मैंने अपना शो किया था, मैं उस टाइम टीचिंग प्रोफेशन में था, मैं एज ए टीचर फैकल्टी काम कर जॉब करता था, तो मुझसे उसी से रिलेटेड पूछा था कि आप जब टीचिंग जॉब में हैं और आप Tata Steel में आना चाहते हैं तो कैसे आपका टीचिंग का एक्सपीरियंस यहाँ काम आने वाला है, तो आपको जस्टिफाई करना है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। अब वही आपका मुझसे ये भी पूछा गया था आप टीचिंग में हैं तो आपकी ऐसी तीन लर्निंग क्या है जो Tata Steel में बहुत ज्यादा यूटिलाइज होने वाली है, आपने टीचिंग में क्या सीखा, आप क्या आपने टीचिंग में करते क्या ऑब्जर्व किया है, वो आपसे लर्निंग्स पूछेंगे, ठीक। फिर आपके पास आएगा बेसिक क्वेश्चन है कि आप Tata Steel को क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं और अपने प्रीवियस एस्टेब्लिशमेंट को या फिर आपके जो प्रीवियस आपका एम्प्लॉयर है उसको क्यों छोड़ रहे हैं, इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। जो जॉब एक्सपीरियंस वाले हैं, जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है, जो फ्रेशर्स हैं, उनका जनरली यहीं तक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो चार क्वेश्चन और ऊपर नीचे हो सकते हैं। आपके रिज्यूम पर आपके जो बेस्ड उसको एक एक शब्द को ध्यान से पढ़कर जाइएगा, ठीक है, वहीं से क्वेश्चन उठेंगे आपके। फिर आपका सेकंड कैटेगरी है आपका कंपनी के बारे में क्वेश्चन, ये बहुत ही क्रूशियल पार्ट है आपके HR राउंड का, इसके बारे में डिटेल में थोड़ा बहुत पढ़कर जाइएगा। क्वेश्चंस किस तरह के होते हैं, सबसे पहला आता है कि आप कंपनी के बारे में क्या जानते हैं, आप Tata Steel के बारे में क्या जानते हैं, ठीक, तो उसके बारे में थोड़ा बहुत जानकर थोड़ा सा हिस्ट्री पढ़िएगा, कंपनी की वेबसाइट देखिएगा, पता लग जाएगा कंपनी कब स्टैब्लिश हुआ था, कहाँ इसका लोकेशन है, कहाँ कहाँ इसके मेजर प्लांट्स हैं और किस किस प्रोडक्ट में ये डील करती है, ठीक। कंपनी के बारे में बेसिक, इसके फाउंडर कौन है, ये सब आप थोड़ा डिटेल में थोड़ा पढ़िएगा, ठीक है। आप JET और AET प्रोग्राम के बारे में क्या जानते हैं वो आपसे पूछेंगे। मुझसे जैसे पूछा था कि आप AET प्रोग्राम के बारे में क्या जानते हैं, अब मैंने जब थोड़ा बहुत बताया तो उन्होंने पूछा ये सब आपने कहाँ से पढ़ा, तो मैंने कहा कोरा पर या फिर यूट्यूब वीडियोस से देखा, तो वही सब आपके लिए भी मतलब पता नहीं वो जवाब ठीक था गलत था I don't know, लेकिन इंस्टेंट जो आया बोल दिया, ठीक है। आपका ओपिनियन मतलब आपका फ्यूचर को लेकर एज एन AET आप अपना फ्यूचर कैसा देखते हैं, कि वही क्वेश्चन होते हैं ना, पांच साल बाद अपने आपको कहाँ देखोगे आप, क्या अपना फ्यूचर आपको दिखता है, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपसे AET और JET से रिलेटेड आपसे पूछे जा सकते हैं, तो प्रिपेयर करके जाइएगा थोड़ा बहुत, ठीक। आपकी टाटा से आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस है और टाटा आपसे क्या एक्सपेक्ट कर सकता है, इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं बेसिक HR वाले, ये क्रिटिकल क्वेश्चंस होते हैं एक्चुअली, ये ना आपके अभी क्या करता है, पहला राउंड पहला HR तो केवल आपको जानने के लिए, आपको जो अपने बारे में पता है आपसे पूछ लिया। अब क्या करता है, आपके थोड़ा सा अंदर जाएगा, आपके अंदर के थोड़ी सी वैल्यूज को देखने की कोशिश करेगा, ठीक है।
कंपनी आपसे क्या एक्सपेक्ट कर सकती है, अभी टाटा के कॉम्पिटिटर मार्केट में कौन कौन है, वो इंडिया में कौन से कॉम्पिटिटर है, वर्ल्ड वाइड कौन सा कॉम्पिटिटर टाटा को, टाटा के हैं, ठीक है, जो इसी स्टील डोमेन में काम करते हैं। Tata Steel की बेसिकली बात कर रहा हूं, तो उससे रिलेटेड उसके कॉम्पिटिटर मार्केट के बारे में थोड़ा सा, है ना। टाटा का एनुअल प्रोडक्शन कितना है और किस तरह के प्रोडक्ट टाटा बनाता है, types of product Tata steel, कौन कौन से टाइप के स्टील्स टाटा प्रोड्यूस करता है। जनरल नॉलेज है, जनरल आपको थोड़ा बहुत स्टील्स के बारे में, टाटा के प्रोडक्ट के बारे में पता होना चाहिए। फिर आपका टाटा की प्लांट लोकेशंस कहाँ कहाँ पर हैं इंडिया के अंदर और वर्ल्ड वाइड टाटा के कौन कौन से प्लांट कहाँ कहाँ लोकेट हैं। जस्ट एक थोड़ा सा आप उसको ऊपर से देखिएगा, जमशेदपुर, कलिंगा नगर, जोड़ा और ये सब आप देखिएगा तो उनके बारे में आपको थोड़ा सा पता चल जाएगा। फाउंडर Tata Steel का फाउंडर कौन है और कब इसको कब इस्टेब्लिश हुआ, उस ईयर के बारे में। करंट सीईओ और एमडी Tata Steel के कौन है, ये मुझसे पूछा गया था, पढ़कर जाइएगा। करंट चेयरमैन कौन है टाटा ग्रुप के, ये भी पूछा गया था। और प्रीवियस टाटा ग्रुप के चेयरमैन की लिस्ट आप एक बार देख लीजिएगा, नाम और सीक्वेंस देख लीजिएगा, सबसे पहले कौन थे, उससे पहले, उसके बाद वो आपको जो फाउंडर अभी Tata Steel के जितने भी चेयरमैन हुए उनके बारे में थोड़ा थोड़ा आपको उनके एटलीस्ट उनके नाम और सीक्वेंस आपको थोड़ा बहुत पता हो, ठीक है। ये सब चीजें आपकी इस राउंड से पूछी जाती हैं, ये कंपनी से रिलेटेड क्वेश्चंस वहां पूछे गए हैं, वही इनकी लिस्ट है। थर्ड आपका है सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस। देखिए सिचुएशन बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं ये एकदम आपकी कोर वैल्यूज पर काम करते हैं, ये एकदम एट एन इंस्टेंट आपको जवाब देना होता है और ये आपके अंदर तक झांक कर देख लेता है इंटरव्यूअर कि ये बंदा जो अब तक बोल रहा है उसमें सच्चाई है या नहीं है, इसके कैरेक्टर में उतनी स्ट्रेंथ है, ये टाटा की कोर वैल्यूज को मैच करेगा कि नहीं करेगा, ठीक है। तो बहुत इस बहुत ध्यान से इन क्वेश्चंस का आपको एक सेकंड रुक कर इनका जवाब दीजिए। मैं बताऊंगा आपको इस स्लाइड के बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस लिखा हुआ, उस सेंटेंस को टाटा अपनी कोर वैल्यूज में शामिल करता है। टाटा के कम्युनिकेशन स्किल्स का बहुत मेजर सेंटेंस है वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। आपका क्या, जो भी आपके सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे रियल लाइफ बेस्ड क्वेश्चन होंगे। रियल लाइफ मतलब प्लांट में जब आप Tata Steel प्लांट में रहेंगे वहां पर किस तरह की सिचुएशन फेस करोगे उससे रिलेटेड आपके ये क्वेश्चंस होने वाले हैं, ठीक। मान लो कि अगर आप किसी, आप क्योंकि असिस्टेंट मैनेजर आप ज्वाइन करोगे ट्रेनिंग के बाद, वहां पर आपकी जो, आपका जो वर्क प्लेस है वहां पर आपका कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है अपने सीनियर के साथ किसी भी बात को लेकर। हो सकता है कि कुछ आपने किसी काम को करने का नया तरीका खोजा, आपने अपने सीनियर को बताया और वो आपसे सहमत नहीं है और आपके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, तो आप उसको कैसे देखोगे, कैसे उस कॉन्फ्लिक्ट को आप सॉल्व रिजॉल्व करने की कोशिश करोगे, ठीक। पहला। दूसरा, अगर वहीं आपका कॉन्फ्लिक्ट अपने सबऑर्डिनेट के साथ हो जाता है तब आप उसको कैसे रिजॉल्व करोगे, ठीक है।
एक क्वेश्चन है कि आपके जो सबऑर्डिनेट है, आपने उसको किसी चीज को करने के लिए मना किया है, आपने उसको वो रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करता है, लाइक वो हेलमेट नहीं लगा, सेफ्टी हेलमेट नहीं पहनता है, सेफ्टी गॉगल्स नहीं पहनता है, ठीक है, एयर ईयरबड नहीं पहनता है, लेकिन आपने उसको कई बार बोल दिया है, लेकिन तभी भी आपके सबऑर्डिनेट आपकी बात को नहीं मानते, तब आप इस चीज को कैसे हैंडल करने वाले हो, आपके क्या आपके एक्शंस होंगे इस सिचुएशन पर। इस तरह के सिचुएशन बेस्ड आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो मैनेजरल स्किल, आपकी लीडरशिप स्किल्स और मैनेजरल स्किल्स पर डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। आप क्या इसके बारे में सोचते हैं, आप कैसे इसको हैंडल करने वाले हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग पूछा गया था, ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग था कि आपको कमेंट करना है, आपके पास दो सिचुएशन दी गई है, आप इंटरव्यू के बाद Tata Steel में सेलेक्ट, पहली सिचुएशन है कि आप सेलेक्ट नहीं होते हैं, सेकंड सिचुएशन है कि आप सेलेक्ट हो जाते हैं। तो इन दोनों के लिए अपने कमेंट्स बताइए कि आप सेलेक्ट नहीं होते हैं तो क्या होगा, अगर सेलेक्ट हो जाते हैं तो क्या होगा। सोचिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ठीक है। पैनिक नहीं करना है, आराम से। और कुछ क्वेश्चंस आपके स्किल पर बेस्ड होते हैं। स्किल्स बेस्ड मतलब लाइक अगर आपने अपने रिज्यूम या सीवी में किसी ने लिखा हुआ है कि आ, अपने स्किल्स में लिख दिया कि क्रिएटिविटी, कि I am creative और इनोवेटिव, इस तरह के क्वेश्चन आपने इस तरह के वर्ड का इस्तेमाल कर दिया, तो इससे बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो पूछ सकता है आपसे व्हाट इज क्रिएटिविटी, या फिर what is innovation, difference in creativity and innovation, इस तरह के क्वेश्चंस आपके स्किल बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं वो पूछ लिए जाते हैं। तो इन पर भी आपको फोकस रहना है, अपने रिज्यूम को वर्ड टू वर्ड पढ़कर जाएँ, वहाँ से आपके काफी क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, ठीक है। तो अगर आपका कुछ क्वेश्चन कभी-कभी आपका फाइनल ईयर जो प्रोजेक्ट है उसको भी आप एक बार देख लें थोड़ा बहुत, कभी-कभी आपका फाइनल ईयर प्रोजेक्ट से भी क्वेश्चन पूछ लेता है अगर आपने उसको अपने रिज्यूम या सीवी में मेंशन किया है तो, नहीं किया है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, है ना। तो इंपॉर्टेंट आपका सेगमेंट है आपका रिज्यूम और सीवी, उसको बहुत डिटेल में पढ़कर जाएँ, उसके बारे में एक एक एंगल को सोच लें, ठीक है, एक एक वर्ड को। अब कुछ आपका कुछ टेक अवेज जो है, आपको क्या इंपॉर्टेंट बातों का ध्यान रखना है इंटरव्यू के लिए। सबसे पहला बी कॉन्फिडेंट, जिस समय आपका इंटरव्यू हो कॉन्फिडेंट रहो, आराम से शांति से ध्यान सुनो उनकी बात को, इंटरव्यूअर की बात को सुनो, और फिर उसमें क्या करना है, आपको रिएक्ट नहीं करना है, आपको रिस्पॉन्स करना है। यही वो सेंटेंस है जो Tata Steel आपको जब आप जाओगे वहाँ पर आपकी कम्युनिकेशन से रिलेटेड कुछ क्लासेस होंगी, उसमें सबसे पहले आपको मेन फोकस यहीं पर रहता है कि आपको किसी भी सिचुएशन में रिएक्ट नहीं करना, आपको रिस्पॉन्सिव होना है, रिएक्टिव नहीं होना है। अगर रिएक्ट करोगे तो आप काम गड़बड़ कर दोगे, आपको रिस्पॉन्स देना है। रिस्पॉन्स आप तभी दोगे जब आप सिचुएशन के बारे में एक दो सेकंड का पॉज लेके सोचोगे कि हाँ मुझे क्या बोलना है, क्या इसमें मेरा रिस्पॉन्स होना चाहिए, ठीक।
एक इंपॉर्टेंट चीज का ध्यान रखें, जब अभी आप क्या करें, आपके पास समय है, Tata Steel की वेबसाइट खोलें, उस वेबसाइट में जो फिगर्स हैं, इतने मेगाटन, इतना मिलियन टन, इतना ये सब, ये फिगर्स तो ठीक है, कुछ टाटा की स्टील की वेबसाइट पर कोर वैल्यूज के बारे में भी बताया गया है। टाटा की की वैल्यूज हैं, कुछ कोर वैल्यूज हैं, उनको पढ़ें। अब उन वैल्यूज की कोशिश करें कि आपके इंटरव्यू में जब आप क्वेश्चंस का आंसर दें तो कहीं ना कहीं अपने आंसर्स में उन कोर वैल्यूज का कुछ ना कुछ सेगमेंट डाल दें। देखिए, बार-बार एक ही चीज पर एम्फेसाइज मत ना करिएगा, बस थोड़ा-थोड़ा डालते रहिएगा मसाला, ऊपर से कोर वैल्यूज का मसाला आप लगा दोगे तो उनके सबकॉन्शियस माइंड को लगेगा हाँ यार ये हमारे जैसा है। ठीक है, थोड़ा सा मसाला लगाना है, थोड़ा सा देखिए साइकोलॉजिकल इफेक्ट है, थोड़ा सा आप इसको देखेंगे तो आपका एक मसाला मिल जाएगा, आपका मजेदार इंटरव्यू होने वाला है। ठीक, तो प्रिपेयर करिएगा। अगर आपके कोई भी डाउट है थोड़े बहुत तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको भले ही लेट सवेर लेकिन आपको जवाब जरूर दूंगा। ठीक है, इंटरव्यू से पहले जवाब दूंगा। चलिए, तो इस video में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक के लिए ऑल the best, तैयारी करते रहिए। जय हिंद, बाय बाय।